Hello friends, good morning all of you. आज एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel की लाइव क्लास में। और आज अपन बात करेंगे एक इम्पोर्टेंट टॉपिक्स के बारे में जो कि class 10th के लिए स्पेशली काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बाकी सभी क्लासेस के लिए इंपॉर्टेंट है, competitive exams के लिए इंपॉर्टेंट है, स्पेशली class 10th के लिए, और सीबीएसई हो या आरबीएसई हो, दोनों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। इसके बारे में आज अपन इसमें डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले video को लाइक और शेयर कर दीजिए। नए विजिट कर रहे हो तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दे। चलिए बात करते हैं क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक को आज अपन डिस्कस करने वाले हैं। तो इंपॉर्टेंट टॉपिक है आज अपना acid base and salt. Acid base and salt के बारे में आज अपन पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो दोनों मीडियम को अपन साथ में पढ़ेंगे, हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में साथ पढ़ेंगे। देखिए acid है जो अम्ल कहते हैं, base है जिसको क्षार कहते हैं, और salt है जिसको लवण कहते हैं। इनको अपन वन बाय वन पहले इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे, उसके बाद आगे कंटिन्यू अपन इसके इनके बारे में डीपली पढ़ेंगे। सबसे फर्स्ट वन बेसिक मीनिंग इनका देखेंगे, acid क्या होते हैं, base क्या होते हैं और salt क्या होते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट वन अपन बात करते हैं acid, जिसको अम्ल कहते हैं हिंदी में। तो acid क्या होते हैं, एक्चुअली में acid का मीनिंग होता है ऐसे भी ऐसे आइटम्स या ऐसे पदार्थ जो कि स्वाद में, टेस्ट में कैसे हो, खट्टे हो। ऐसे पदार्थ जो कि स्वाद में खट्टे होते हैं उनको अम्ल कहते हैं, ठीक है। कैसे होते हैं, खट्टे होते हैं, उन्हें अम्ल कहते हैं। और इंग्लिश में इसी के लिए मीनिंग यूज करते हैं अपन सोर। क्या मीनिंग यूज करते हैं, सोर, यानी acid टेस्ट में कैसे होते हैं, सोर इन टेस्ट होते हैं। आपको याद रखना है सोर इन टेस्ट होते हैं acid. फर्स्ट वन पॉइंट आपको अपन ने बात की acid के बारे में। इसके बाद सेकंड पॉइंट की अपन बात करेंगे कि acid और क्या प्रॉपर्टीज होती है acid की। तो acid क्या होता है, जैसे ही acid को, अम्ल को एक जलीय विलयन में एक्वास सॉल्यूशन उसका बनाते हैं, एक्वास सॉल्यूशन उसका बनाते हैं या जलीय विलयन उसका बनाते हैं, तो वो क्या करता है, उसके अंदर डिसोल्व हो जाता है। डिसोल्व मतलब एक तरीके से उसमें घुल जाता है। घुलने के बाद रिलीज करता है H प्लस आयन, जिसको हाइड्रोजन आयन कहा जाता है। क्या कहा जाता है, H प्लस आयन जो है रिलीज होता है। कब रिलीज होता है, जब उसका जलीय विलयन बनाया जाता है। और इसी को ही अपन इंग्लिश की बात करें तो जब उसको एक्वास सॉल्यूशन बनाया जाता है, जब अम्ल का एक्वास सॉल्यूशन बनाया जाता है, इट मीन्स वाटर के साथ जब acid को डिसोल्व किया जाता है तो वो रिलीज करता है H प्लस आयन, जिसको हाइड्रोजन आयन कहा जाता है।
आया समझ? चलिए आ गया होगा समझ, आई होप आपको समझ आ रहा होगा। फिर भी आपको लगता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कर देंगे। चलिए बात करिए अपन ने acid के दो पॉइंट, अपन ने मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपको याद रखना है और 100% श्योर इसका क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलेगा। और स्पेशली class 10th के अपन बात करें तो बोर्ड एग्जाम इसका क्वेश्चन 100% आपको मिलेगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। तो दो पॉइंट अपन ने डिस्कस किए, थर्ड पॉइंट अपन डिस्कस करते हैं acid के रिगार्डिंग। तो acid के रिगार्डिंग थर्ड पॉइंट है, अ, थर्ड पॉइंट है, देखिए फर्स्ट वन, सेकंड वन और थर्ड पॉइंट है कि acid है जो कि, अ, आपने सुना होगा एक लिटमस पेपर, सुना होगा लिटमस पेपर, ठीक है, अ, लिटमस पेपर, और हिंदी में भी इसको लिटमस पेपर ही बोलते हैं, लिटमस पेपर। इस पर यदि देखें तो acid का क्या इफेक्ट होता है, यानी लिटमस पेपर को जैसे ही acid के अंदर डाला जाता है, acid के अंदर लेकर जाया जाता है, acid में ले जाया जाता है, तो ये क्या करता है, ये litmus paper, अ, ब्लू टू रेड कन्वर्ट हो जाता है। इसका जो कलर है वो ब्लू टू रेड में कन्वर्ट हो जाता है, यानी नीले से लाल में कन्वर्ट हो जाता है। आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। Acid के अकॉर्डिंग इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि acid में जैसे ही लिटमस पेपर को लेकर जाया जाता है, लिटमस पेपर में यदि टेस्ट करते हैं, जैसे भी आप सूटेबल लगे लाइनिंग बना सकते हैं, तो ये क्या करता है, litmus paper blue to red में कन्वर्ट हो जाता है, ब्लू टू रेड में कन्वर्ट हो जाता है, यानी नीले से लाल में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, आया समझ में। आगे अपन इसको एक ट्रिक की सहायता से याद करेंगे, जब तक के लिए आगे बात करते हैं अपन नेक्स्ट पॉइंट की। फोर्थ पॉइंट की अपन बात करें तो फोर्थ पॉइंट इसका यही है, आपने सुना होगा एक पीएच स्केल, आपने सुना होगा एक पीएच स्केल, ठीक है। आई होप आप सबको पता होगा पीएच स्केल के बारे में, नहीं पता तो अपन आगे बात करेंगे इसकी डिटेल से। अभी एक याद रखिए कि एक जैसा अपना स्केल होता है वैसा ही एक स्केल होता है जिसमें नंबरिंग होती है 0 टू 14 तक, ठीक है, 0 टू 14 तक नंबरिंग होती है। अब उस स्केल के अंदर acid का वैल्यू क्या होता है तो वो आपको याद रखना है, लेस देन 7 होती है। कितना होता है, लेस देन 7 होती है पीएच वैल्यू acid की, यानी 7 से कम जो भी आइटम्स होते हैं, जो भी पदार्थ है जिनका पीएच वैल्यू 7 से कम है, उस वो क्या है एक्चुअली में, क्या है, acid है, अम्ल है। ठीक है, आई होप आपको समझ आ गए होंगे। 4 पॉइंट अपन डिस्कस किए, फर्स्ट वन मैं रिपीट करता हूँ। हाँ, अ, जो acid है या अम्ल है वो स्वाद में खट्टे यानी टेस्ट में बीटर होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट बात करें एक्वा सॉल्यूशन में acid को डिसोल्व किया जाता है तो वो H प्लस आयन है रिलीज करता है, यानी जलीय विलयन में acid को, अम्ल को, अ, विली-, अ, घोला जाता है तो वो H प्लस आयन रिलीज करते हैं, H प्लस आयन देते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं थर्ड पॉइंट की। तो थर्ड पॉइंट अपने बात की लिटमस पेपर के रिगार्डिंग। तो लिटमस पेपर कैसा हो जाता है, ब्लू टू रेड हो जाता है, यानी नीले से लाल हो जाता है। आपको याद रखना है, कंफ्यूजन वाला पॉइंट है, आगे बात करूंगा कहां कंफ्यूजन इसमें होगा। अभी केवल आपको इतना याद रखना है कि नीले से लाल हो जाता है, ब्लू टू रेड कन्वर्ट हो जाता है। बात करते हैं अपन फोर्थ पॉइंट की। तो फोर्थ पॉइंट की मैंने बात की पीएच स्केल की। किसकी बात की? पीएच स्केल की। और पीएच स्केल है उसमें वैल्यू क्या होती है acid की, यानी कि लेस देन सेवन होता है, यानी सात से कम जो भी वैल्यू है वो acid के अंदर इंक्लूड होती हैं। तो ये फोर पॉइंट अपन ने बात की। एक लास्ट पॉइंट और डिस्कस करेंगे इसके बारे में, उसके बाद अपन base के बारे में बात करेंगे। लास्ट पॉइंट है, लास्ट पॉइंट है अपना इसका कि इसके एग्जाम्पल क्या क्या हो सकते हैं। तो इसका बेसिकली एग्जाम्पल एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो इसी के बेसिक एग्जाम्पल है इसका, आपने सुना होगा एक तो एच सी एल, एक, एक सुना होगा आपने एच सी एल जिसको हाइड्रोक्लोरिक acid बोला जाता है। हाइड्रोक्लोरिक acid बोला जाता है कि जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है अपने ह्यूमन लाइफ के अंदर भी। आपको पता है कि स्टमक होता है ह्यूमन के अंदर, जो स्टमक होता है जिसको आ, आ, एक तरीके से आंतरिक पेट बोलते हैं अपने जनरल भाषा में, उसके अंदर ये स्रावित होता है। और competitive exam में यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ है, स्टार मार्क बना लेना जो भी video को देख रहे हैं। बिल्कुल एच सी एल है जो कि आमाशय में स्रावित होता है, ठीक है, याद रखेंगे, पॉइंट कर लेना, नोट कर लेना, ठीक है। चलिए ये बात की। उसके अलावा अब बात करते हैं, ये फोर पॉइंट अपन ने बेसिकली अपन ने बात की, ये जनरल इंट्रोडक्शन है, इनको डीपली अपन आगे पढ़ने वाले हैं। तो ये जनरल इंट्रोडक्शन है, फोर पॉइंट, फाइव पॉइंट अपन ने बात की है, ठीक है। आपको समझ आ गया होगा, नहीं आया हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करें, बिल्कुल उसका भी सॉल्यूशन आपके सामने मिल जाएगा, आपको मिल जाएगा, ठीक है। I hope आपको समझ आ गया होगा। अब यही पॉइंट में base के लिए बात करेंगे, acid की बात हो चुकी है, अब base की बात अपन करेंगे। तो base क्या होते हैं देखिए, ठीक है। चलिए मैं रफ कर देता हूं उसको फटाफट से। Base की अपन बात करेंगे, और लैंग्वेज का कोई इशू हो तो आप बता सकते हैं कमेंट करके, ठीक है। चलिए बात करते हैं अपन नेक्स्ट पॉइंट base की। नेक्स्ट पॉइंट अपन बात कर रहे हैं base की, जो भी काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चंस आया हुआ है। चलिए बात करते हैं base. तो base क्या होते हैं, जिनको हिंदी में क्षार बोला जाता है या क्षारक भी बोला जाता है, कंफ्यूजन वाली बात नहीं है। देखिए बात करते हैं base. देखिए इसमें बात की थी अपन ने टेस्ट की, यानी स्वाद में कैसे होते हैं ये अम्ल जो है, acid जो है स्वाद में कैसे होते हैं, सोर होते हैं, खट्टे होते हैं। वैसे ही ये स्वाद में टेस्ट के अंदर कैसे होते हैं, कड़वे होते हैं जी। कैसे होते हैं, कड़वे होते हैं, या इंग्लिश में इसी को ही बोला जाए तो टेस्ट इन बीटर होते हैं, टेस्ट इन बीटर होते हैं। फर्स्ट पॉइंट है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना है base के रिगार्डिंग, सार के रिगार्डिंग क्या याद रखना है, कड़वे होते हैं यानी बीटर होते हैं। ठीक, सेकंड पॉइंट की अपन बात करें, जैसे उसमें बात की अपन ने कि जैसे ही उसका क्या कर देते हैं, एक्वास सॉल्यूशन अपन बनाते हैं। क्या बनाते हैं, एक्वास सॉल्यूशन अपन बनाते हैं या फिर उसका जलीय विलयन अपन बनाते हैं, तो क्या होता है जी, उसके अंदर बात की थी अपन acid के अंदर बात की थी कि H प्लस आयन बनता है, H प्लस आयन है जो कि रिलीज होता है, बट इसके अंदर OH माइनस आयन रिलीज होता है। उसके अंदर H प्लस आयन होता है रिलीज और इसके अंदर OH माइनस आयन रिलीज होता है। ये आपको डिफरेंस याद रखना है, ठीक है, OH माइनस आयन रिलीज होता है। ठीक है, आ गया होगा समझ में। बात करते हैं थर्ड पॉइंट की, बात करते हैं थर्ड पॉइंट की, और थर्ड पॉइंट की उसमें अपन ने बात की थी लिटमस पेपर के रिगार्डिंग, उसमें बात की थी अपन ने लिटमस पेपर के रिगार्डिंग, और इसमें भी बात करेंगे अपन लिटमस पेपर के रिगार्डिंग। तो लिटमस, लिटमस पेपर में मैंने वहां पर कहा था कलर कैसा हो जाता है, रेड, उसमें कलर कैसा बताया था मैंने, ब्लू टू रेड हो जाता है। इसमें जस्ट उसका अपोजिट होता है, उसमें तो होता है ब्लू टू रेड, इसमें होता है रेड टू ब्लू। ये आपको याद रखना है, रेड टू ब्लू हो जाता है यानी लाल से नीला हो जाता है। आपको याद रखना है, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आता है इसका, ठीक है। तो रेड टू ब्लू हो जाता है, लाल से नीला हो जाता है। फोर्थ पॉइंट की अपन बात करें तो बात की थी अपन ने उसके अंदर पीएच स्केल की, कॉमन एक तरीके से डिफरेंस भी हो सकते हैं, डिफरेंस भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। देखिए पीएच स्केल की अपन बात करें तो पीएच स्केल के अंदर उसका जो पीएच वैल्यू है, acid का पीएच वैल्यू था वो सेवन से बिलो होता है, इसका, इसके अंदर base के अंदर पीएच का वैल्यू होता है मोर देन सेवन होता है, यानी सेवन से ज़्यादा होता है, सात से कम, सॉरी सात से ज़्यादा जितने भी, अ, पीएच वाले आइटम्स होते हैं उनको क्या कहेंगे, base कहेंगे या क्षार कहेंगे। ठीक है, आ गया होगा समझ में, यानी सात से कम acid या अम्ल और सात से ज्यादा क्षार या base. ठीक है, आई होप आपको समझ आया होगा। और लास्ट पॉइंट की अपन बात करेंगे, फिफ्थ पॉइंट जिसके अंदर एग्जांपल की अपन बात करेंगे, तो मोस्ट कॉमन एग्जांपल आपको याद रखना है NaOH। क्या याद रखना है, NaOH, जिसको सोडियम हाइड्रोक्साइड बोला जाता है और इसी को ही कास्टिक सोडा बोला जाता है। आपको याद रखना है, पॉइंट नोट कर लेना, ठीक है, कास्टिक सोडा इसको बोला जाता है। ठीक है, आई होप आपको समझ आए होंगे। पांच पॉइंट अपन ने acid के रिगार्डिंग बात की, पांच पॉइंट अपन ने base के रिगार्डिंग बात की। ठीक है, आपको समझ आ गया होगा, फिर भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करें। चलिए बात करते हैं इनके बाद अपन ने की, उसके बाद मैं आपको इसमें कॉमन सा डिफरेंस आपको बता देता हूं। पांच पॉइंट उसके अंदर डिस्कस किया अपन ने, acid के अंदर पांच पॉइंट, base के अंदर डिस्कस किया। अब इनमें एक्चुअली में डिफरेंस आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। थ्योरेटिकल जो, अ, class 10th के अंदर स्पेशली बात कर रहे हैं अपन, सीबीएसई और आरबीएसई दोनों के अंदर ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है, write down the difference between the acid and base.
ठीक है, यानी अम्ल और क्षार में आपसे अंतर पूछा जाता है, क्या अंतर होता है बेसिकली आपको पता चल गया होगा। पांच पॉइंट मैंने इसके अंदर डिस्कस किया, पांच पॉइंट इसके अंदर डिस्कस किया, सेम सिमिलर मैंने उनको अंदर डिस्कस किया। फर्स्ट पॉइंट acid के अंदर हमने बात की कि जो इसका स्वाद होता है, इसका टेस्ट होता है, वो कैसा होता है, खट्टा होता है, जिसको शोर इन टेस्ट कहा जाता है। ठीक है, और base के अंदर वही टेस्ट कैसे हो गए, कड़वा हो गया, जिसको बिटर इन टेस्ट कहा जाता है। दोनों पॉइंट कॉमन है और I hope आपको डिफरेंस क्लियर हो गया होगा। चलिए सेकंड पॉइंट हमने बात की थी acid के रिगार्डिंग कि एक्वास सॉल्यूशन में या एक्वास सॉल्यूशन उसका बनाया जाता है या जलीय विलयन उसका बनाया जाता है, तो वो रिलीज करता है H plus ion, वो रिलीज करता है H plus ion, और base है जो कि रिलीज करता है O H minus ion. Clear? चलिए बात करते हैं थर्ड पॉइंट की। तो थर्ड पॉइंट आपको दिख रहा है लिटमस पेपर के रिगार्डिंग। थर्ड पॉइंट बात कर रहे हैं तो लिटमस पेपर के रिगार्डिंग और लिटमस पेपर के रिगार्डिंग क्या बोला था, वहां पर बोला था कि acid के अंदर litmus paper blue to red हो जाता है, ब्लू टू रेड हो जाता है, लेकिन base के अंदर जस्ट अपोजिट है जी, जस्ट अपोजिट है, रेड टू ब्लू हो जाता है, रेड टू ब्लू हो जाता है। ठीक है, अब देखिए आपको कंफ्यूजन होगा, आपको कंफ्यूजन होगा कि रेड से ब्लू, ब्लू टू रेड, ये पॉइंट इसमें लिख देंगे, ये पॉइंट इसमें लिख देंगे, काफी सारों को, अ, कंफ्यूजन हो जाता है इसके अंदर। तो कंफ्यूजन के लिए आपको एक छोटा सा ट्रिक मैं यहाँ पर बता दूंगा। क्या ट्रिक है कि जैसे आपने सुना होगा, हाँ, कु-, कुछ टाइम पहले चला था ऐसा केस कि, अ, किसी गर्ल्स ने बॉयज़ पे या बॉयज़ ने गर्ल्स पे क्या डाल दिया, acid डाल दिया। अब acid डालते क्या होगा, आपको पता है acid डालते क्या होता है, जल जाएगा, और जल जाएगा तो कैसा होगा, ज-, जल जाएगा तो कैसा होगा, ठीक है। acid डालकर क्या बोलते हैं, आप सबको पता है, जब कोई लड़ाई झगड़ा हो जाता है घर में या कहीं बाहर हो जाता है, किसी से हो जाता है, तो क्या होता, क्या बोलते हैं अपन, निकल। तो क्या किया यहाँ पर, acid डाल दिया किसी के ऊपर, क्या बोला जा रहा है कि निकल, निकल जा तू यहाँ से। और निकल जा, निकल से मतलब आपको याद रखना है नीला, निकल से मतलब आपको याद रखना है नीला। और किसके रिगार्डिंग बात करें, क्या डाल रहे हैं उसके ऊपर, acid डाल रहे हैं, उसके ऊपर क्या डाल रहे हैं, acid डाल रहे हैं, और acid डाल रहे हैं और क्या कह रहे हैं कि निकल, और acid से आपको याद रखना है निकल। और जैसे ही निकल बोलेंगे उसकी चमड़ी जल जाएगी, उसकी चमड़ी जल जाएगी तो कैसी हो जाएगी, लाल हो जाएगी, तो नीले से लाल। तो acid है जो कि नीले से लाल हो जाता है, मतलब acid के अंदर जो लिटमस पेपर है वो नीले से लाल हो जाता है। आ गया होगा समझ में। अच्छी ट्रिक है, बाकी आप कुछ भी बना सकते हैं, कोई ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है ट्रिक में, ठीक है। बस ये, अ, आपको याद रखने के लिए, कंफ्यूजन दूर करने के लिए मैंने बनाई है, ठीक है। आ गया होगा समझ में। चलिए बात करते हैं फोर्थ पॉइंट की। जो फोर्थ पॉइंट acid के अंदर मैंने बोला था कि acid है जो कि पीएच वैल्यू में कितना होता है, सेवन से बिलो होता है, लेस देन सेवन होता है, सात से कम होता है। वही अपन base के लिए, क्षार के लिए बात करें तो वो होता है सात से ज़्यादा, मोर देन सेवन या अबव सेवन होता है।
ठीक, क्लियर? तो ये डिफरेंस आपके सामने है, आपको समझ आ गए होंगे। अब इन डिफरेंस के बाद अपना थर्ड जो टर्मिनोलॉजी है वो है आपका salt. ठीक है, acid की बात अपन ने की, base की बात अपन ने की, अब थर्ड टर्मिनोलॉजी है वो है अपना क्या है, salt. चलें डिस्कस करते हैं अपन salt के रिगार्डिंग। और salt के रिगार्डिंग डिस्कस करने से पहले आपको एक छोटी सी अच्छी सी प्यारी सी रिएक्शन के बारे में बताऊंगा, और उस रिएक्शन के बाद आप ये नहीं कहेंगे कि सर salt क्या होता है, लवण क्या होता है, आपको अपना आंसर मिल जाएगा। चलिए वो रिएक्शन कौन सी है, तो वो रिएक्शन है udasinikaran abhikriya. हिंदी में बोला जाता है udasinikaran abhikriya, और उसी को इंग्लिश में बोला जाता है Nutrilization reaction, nutri, Nutrilization reaction. ठीक है, आपने पढ़ा होगा, एक केमिकल रिएक्शन वाला चैप्टर है class 10th के अंदर स्पेशली, और I hope सबने पढ़ा होगा। नहीं पढ़ा हो तो बिल्कुल बहुत ही जल्द उसकी क्लास आपके, अ, लाने वाले हैं, बहुत जल्दी उसको भी क्लियर करवा दिया जाएगा। ठीक है, अब जब तक के लिए कीप वॉचिंग, मेरे साथ जुड़े रहिए और लाइक शेयर कर दीजिए video को, और नए हैं चैनल को subscribe करके bell icon को जरूर प्रेस कर दे ताकि आगे भी आपको इंपॉर्टेंट क्लासेस मिलती रहे। चलिए बात कर रहे हैं अपन udasinikaran abhikriya या Nutrilization reaction. इसका एक्चुअल मीनिंग क्या होता है, आपको सामने में एक छोटी सी इक्वेशंस लिखता हूं, आपको समझ आ जाएगा। चलिए मैं लिखता हूं, समझने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे, बहुत ही इजी है। आपने acid और base को समझ लिया ना, बाकी कुछ भी नहीं है इस चैप्टर के अंदर, बहुत ही इजी है। I hope आपको समझ आ गया होगा मैं क्या कहना चाहता हूं, क्या रिएक्शन होगी। I hope समझ आ गया होगा आपको। जल्दी से बता दीजिए क्या समझ आया फटाफट से। चलिए कमेंट कर दीजिए फटाफट से क्या समझ आया। चलिए मैं ही बता देता हूं, ठीक है, देखेंगे आपके कमेंट्स क्या आते हैं। चलिए देखिए, Nutrilization reaction या udasinikaran abhikriya एक ऐसी अभिक्रिया होती है या ऐसी रिएक्शन होती है जिसके अंदर acid और base आपस में क्या करते हैं, रिएक्शन करते हैं। आपस में क्या करते हैं, रिएक्शन करते हैं, और रिएक्शन करके क्या बना लेते हैं, salt प्लस वाटर का फॉर्मेशन कर देते हैं। यानी ये रिएक्टेंट हैं और ये प्रोडक्ट हैं। बाकी इसका रिएक्शन क्या होती है, कौन रिएक्टेंट है कौन प्रोडक्ट है, अपना डिटेल से बात करेंगे। चलिए बात कर रहे हैं अपन Nutrilization reaction के। तो acid और base आपस में रिएक्ट होकर रिएक्शन करके क्या बनाते हैं, salt प्लस वाटर बनाते हैं। तो आपका क्वेश्चन था कि व्हाट इज salt, salt का एक्चुअल मीनिंग क्या था, तो आपका क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा।
कैसे बना salt? जब acid और salt, acid और base दोनों कंबाइंड हो जाते हैं, दोनों जुड़ जाते हैं, तो उससे बनता है salt प्लस में वाटर बनता है। ठीक है, क्लियर। उसी को हिंदी में बोले तो उदासीनीकरण एक ऐसी अभिक्रिया होती है जिसके अंदर अम्ल और क्षार आपस में क्रिया करके लवण और जल बनाते हैं, तो उसको क्या कहते हैं? udasinikaran abhikriya कहते हैं। इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स ये सारे क्वेश्चंस जो कि अपन ने डिस्कस किए, सारे के सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे हुए हैं। ठीक है, और आई होप आपको समझ आ गया होगा। इसी को मैं क्वेश्चन के थ्रू आपको बना दूं। चलिए, अपन ने बात की थी acid का क्या एग्जाम्पल मैंने लिया था, आपको पता है एच सी एल लिया था। उसी के साथ base का एग्जाम्पल लिया था अपन ने एन ए ओ एच, आपको पता है, नहीं पता है तो याद रखें, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, salt के लिए देखिए, salt का फॉर्मूला होता है एन ए सी एल और वाटर का फॉर्मूला आपको पता है एच टू ओ होता है। ठीक है, तो ये अपन की बात हुई अपनी Nutrilization reaction और udasinikaran abhikriya. आई होप आपको समझ आया होगा, रिएक्शन समझ आए हो, और जिसको रिएक्शन समझ आ गई ना उसको एक्चुअली salt का मीनिंग, जो अपना चैप्टर का नाम है salt, उसका मीनिंग समझ आ गया होगा। कैसे बना salt? Acid और base का रिएक्शन है जो कि salt का फॉर्मेशन करता है, साथ में वाटर बनता है। और ये इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क लगा लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है class 10th के लिए है उदासीनीकरण और Nutrilization reaction. बाकी आगे जो भी पढ़ रहे हैं सबके लिए इंपॉर्टेंट है, competitive exams में भी इसके क्वेश्चन आए हुए हैं। और आज के लिए अपन इतना ही, अ, डिस्कस करेंगे, बाकी जो रिमेनिंग पॉइंट है, रिमेनिंग पार्ट है इसका, वो अपन डीपली नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। और आई होप आपको समझ आया होगा, video अच्छी लगी होगी, लाइक और शेयर कर दीजिए video को, नए विजिट कर रहे हो तो चैनल को subscribe करके bell icon को जरूर प्रेस कर दे। और आपका लाइक काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, आपके एक लाइक से हमें काफ़ी इंपॉर्टेंट, अ, मोटिवेशन मिलता है और आगे ही ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपके सामने लाते रहेंगे बहुत ही अच्छी ट्रिकों के साथ और बहुत ही, बहुत ही अच्छे और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के साथ। चलो मिलते हैं अपन नेक्स्ट video के साथ, आज के लिए इतना ही। Thank you very much for joining this class.